एक छोटी सी स्टोरी आपको सुनाता हूँ और आप बताइएगा किसकी गलती है कि क्या हुआ। एक लड़की ने एक लड़के के बारे में गली मोहल्ले में आसपास के दोस्तों से, उस लड़के के दोस्तों से, उस लड़के के जानकारों से उस लड़के के बारे में कुछ गलत बातें बोल दी और सबने उस लड़के से पूछे बिना उस लड़की पे विश्वास भी कर लिया कि भाई लड़की कह रही है तो सच ही होगा, और सबने उसको बॉयकॉट करना शुरू कर दिया। और मज़े की बात है कि जो भी बातें लड़की ने बोली थी वो सब झूठ थी, सब के सब। और उसकी वजह से उस लड़के का करियर सफ़र हुआ, उस लड़के का एक, एक जो उसकी पब्लिक इमेज थी वो सफ़र हुई। और मुझे इस स्टोरी में सबसे ज़्यादा सरप्राइज करने वाली बात ये लगी कि लोगों ने विश्वास कर लिया। और ऐसा रियल लाइफ में होता है क्या? बहुत बार। सर सिर्फ लड़कियां ऐसा काम नहीं करती, लड़के भी करते हैं। बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल। मैंने तो जस्ट एक एग्जाम्पल दिया। लड़के भी ये करते हैं कि किसी लड़की से बात नहीं बनी तो चलो उसके बारे में गलत बातें फैलाना शुरू कर देते हैं, गलत गलत लिखना, गलत गलत बोलना शुरू कर देते हैं। देखो यार, पहली बात ये जेंडर स्पेसिफिक है ही नहीं, राइट? बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई आप, आपने, आप, हम लोग हमेशा बोलते हैं ना, learn to say no, learn to say no. अरे लड्डू हो, लर्न टू एक्सेप्ट नो। अगर कोई आपको नो बोल रहा है उसे एक्सेप्ट करें, उस नो की इज्जत रखें। वो आपको नो बोल रहा है तो उसे अपनी ईगो पे ना लें और ईगो पे लेके किसी के बारे में झूठ झूठ बातें ना फैलाएं। कुछ भी बोल देते हो आप लोग, कुछ भी, और आपको नहीं पता चवन्नी की अठन्नी कैसे बनती है। आपने चवन्नी बोली, सामने वाले ने अठन्नी बना के किसी को बताया। I hope you understand what is चवन्नी एंड अठन्नी। और उसने आगे वाले ने एक रुपये, फिर पाँच का नोट, फिर भाई साहब दस का नोट, फिर बीस का, पचास का, सौ का, पाँच सौ का तो खैर अब आता नहीं, आता है? हाँ अरे आता है भाई, पाँच सौ का, हज़ार का, दो हज़ार का, बल्कि हज़ार का नहीं आता। My point is, my simple humble point is कि अगर आपको कोई नो बोल रहा है किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, उसे अपनी ईगो पे ना लें। आप उसे ईगो पे ना लें और आप लोग उसको जिसने आपको नो बोला उसे बदनाम करने की कोशिश ना करें। आप लड़की हैं चाहे लड़का है, जो भी हैं आप, प्लीज़ ये कोशिश ना करें। आपकी वजह से, आपकी एक, आपकी इस एक छोटी की छोटी सी गलती की वजह से लोगों के जीवन बर्बाद हो जाते हैं। आप तो चुपचाप बोल के निकल गए कि यार वो पता है उसने ना ये किया था मेरे साथ, उसने ना ये बोला था मुझे, उसने ना, और आपको नहीं पता कि उसका इम्पैक्ट, आपके ये झूठ का, एक छोटे से झूठ का इम्पैक्ट क्या होगा। और मैंने ये भी देखा है, मैंने ये भी चीज़ ऑब्जर्व करी है। सर आप ये सब बातें हमसे क्यों कर रहे हो, आप तो टीचर हो। भाई मेरा तो मुझे लगता है कि एक टीचर का फ़र्ज़ बनता है भाई ये सब बातें आपको बताना। मैंने ये भी देखा है, पहले दोनों खुशी खुशी साथ रह रहे थे, ब्रेकअप हुआ तो एक दूसरे की बुराइयां मार रहे हैं भाई साहब इधर उधर जाके। क्या <laughs> कैसा प्यार था।
होता है भाई ज़िंदगी में एक दो साल बाद, चार साल बाद रियलाइज़ होता है कि okay we are not made for each other, या ठीक है दोस्ती थी अब नहीं है। इसका मतलब ये थोड़ा ना कि आप उसको बदनाम कर दोगे दूसरी पार्टी को। प्लीज़ यार ये सब, ये सब बातें बिल्कुल छोड़ो, इनमें कुछ नहीं रखा। आगे बढ़ो और रिस्पेक्ट करो और उन मोमेंट्स को इज्जत दो जो आपने साथ बिताई थी, उन मोमेंट्स को इज्जत दो, राइट? क्योंकि अगर आप नहीं दोगे तो कौन देगा यार। आप, और हो सकता है कि आप आगे उसको फेस नहीं कर, आगे उससे बात नहीं करनी आपने कभी ज़िंदगी में, हो सकता है कहीं ना किसी ना किसी मोड़ पे आपको मिले, अच्छा लगेगा कि आप उससे आंखें नहीं मिला पाओगे। झूठ बोलकर एक रिलेशनशिप में या एक प्राइवेट आपकी जो ज़िंदगी थी उसमें जो बातें हुई उसको बड़ा चढ़ाकर, उसमें मसाला लगाकर, उसको झूठ बनाकर आगे प्रेजेंट कर रहे हैं, आप गलत कर रहे हैं। प्लीज़ मत कीजिए। और मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, मैं आपको इसलिए, ये मैं आपसे इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ, बीइंग अ टीचर मुझे बहुत सारे ऐसे मैसेजेस आते हैं कि सर स्पेशली गर्ल्स, इसने मेरी चैट लीक कर दी, इसने मेरी फ़ोटोज़ लीक कर दी, इसने हमारी जो प्राइवेट बात थी वो नहीं भी थी वो भी झूठ बोल रहा है। और लड़कों के भी आते हैं, लड़के परेशान घूम रहे होते हैं, सर हमारा तो करियर बर्बाद हो जाएगा। लड़कियों की एक दूसरे एंगल से बदनामी होती है और लड़कों के एक दूसरे एंगल से बदनामी होती है। लड़कों के करियर खत्म हो जाते हैं इस चक्कर में। रोहतक ब्रेव हार्ट्स याद कर लीजिए, वो एक सरदार जी का केस था वो याद कर लीजिए, अभी लखनऊ वाला केस था वो याद कर लीजिए। क्योंकि लोग बाग लड़कों को तो बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट मान के चलते हैं, इनका मेंस रिया था, इविल स्टेट ऑफ माइंड था, सोचते भी नहीं है, समझते भी नहीं है कि क्या सिचुएशन थी। वो तो थैंक गॉड आज की डेट में वो जोमेटो का केस भी आपको याद होगा, आज की डेट में डिजिटल जन, जनता जो है ना वो चीज़ों को थोड़ा सा बाहर निकाल लाती है, नहीं तो जनरली सोचते भी नहीं है, बस लड़के ने तो गलत ही किया होगा, उनका करियर अलग तरह से इंपैक्ट होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि लड़कियों की लाइफ इंपैक्ट नहीं आता, लड़कियों की लाइफ में भी इंपैक्ट आता है। किसी को भी एज अ ह्यूमन बीइंग मैं आपसे बोल रहा हूँ, आपने किसी के साथ कोई प्राइवेट बातचीत करी है, आपने किसी के साथ कोई आपका रिलेशनशिप रहा है, या आपने किसी को अपने साथ रिलेशनशिप में आप चाहते थे वो आपके साथ रिलेशनशिप में आए और उसने आपको ना बोला है, उसने आपको मना किया है, please let it go. Learn to say no के साथ साथ लर्न टू एक्सेप्ट नो, ठीक है ना। I hope my message is clear. और सच बताऊं तो हम, हमारे साथ भी ऐसी चीज़ें हुई हैं और आपके साथ कभी ना कभी ऐसी चीज़ें ज़रूर ही होंगी कि आपके ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की जाए, की जाती है। सबसे दुख की बात यह है कि वो लोग जो बिना आपसे बिना बात किए हुए उस इल्ज़ाम को मान लेते हैं और आपसे डिस्टेंस बना लेते हैं, मुझे तो उन लोगों पे और ज़्यादा गुस्सा आता है कि यार तुम्हें अपने दोस्त पे, अपने जिससे भी जो भी आपका रिलेशन है उससे आपके पास इतना विश्वास था कि आपने किसी की बात मान ली और उससे पूछना भी सही नहीं समझा, है ना। चलिए, तो with this note I am ending this video. I hope guys you will keep this lesson in your mind for your life. Thank you very much. Stay connected, stay ahead. जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। All the best, God bless you, bye bye.